IDFC first bank क्या ये HDFC bank को टक्कर दे पाएगा? बहुत से लोग का मानना है कि आने वाले समय में ये बड़े-बड़े बैंकों को भी टक्कर देने में पूरा ये ये काबिलियत रखता है। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि IDFC bank में और कितना पोटेंशियल है और ये यहाँ से क्या जा और यहाँ से कहाँ तक जा सकता है और क्या सच में HDFC ICICI को टक्कर दे सकता है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों अगर आप IDFC की बात करें तो बार बार आप सोशल मीडिया साइट्स पे हो चाहे यूट्यूब पे हो, बार बार आप देखते हैं कि अगला HDFC बनने की काबिलियत रखता है, है, है IDFC first bank. तो यहाँ पर मैं एक लाइन मैं यहाँ ये कहना चाहूँगा, HDFC के समान तो नहीं बन सकता IDFC, क्योंकि वो मतलब अगर हम HDFC का मार्केट की बात करें तो वर्ल्ड की सेवेंथ लार्जेस्ट बैंक है। हाँ, लेकिन इंडिया में HDFC को ज़रूर ये टक्कर दे सकता है। तो ये, ये बात तो मानना पड़ेगा कि IDFC में पोटेंशियल है कि बड़े-बड़े बैंकों को वो हमें यहाँ पे टक्कर देते हुए देखने को मिल सकता है। उसके मैं आपको तीन चार रीज़न बताता हूँ कि क्यों ये IDFC bank बहुत ज़्यादा पोटेंशियल रखता है। सबसे पहला चीज़ इसका मैनेजमेंट। दोस्तों अगर आप देखेंगे इसके मैनेजमेंट को तो इनके जो CEO है वैद्यनाथन, वो ना मतलब इतने सुलझे हुए इंसान है और जो डिसीजन लेते हैं ना, उनका डिसीजन जो मेकिंग जो परसेप्शन है ना, बहुत ही एक्यूरेट रहता है। वही उन्होंने ICICI retail को नंबर वन बनाया था, फिर वो IDFC ज्वाइन कर लिया और IDFC अभी के समय में देख रहे हैं कि कितना शानदार तरीके से बिजनेस कर रहा है। अ, मैं ना IDFC के जब भी ब्रांचेस जाता हूँ तो मैं एक चीज़ ना यहाँ पे ना मैंने नोटिस किया है, अगर आप भी अपने पास के IDFC के फर्स्ट बैंक के जो ब्रांचेस वहाँ विजिट करते होंगे तो आपने भी ये चीज़ गौर देखा होगा कि ना वो जैसे कि हम किसी ब्रांच में विजिट करते हैं तो देखेंगे कि वहाँ पे जो ना मेन पावर है, मेन पावर हम देख रहे हैं कि वहाँ बहुत ही कम है। जैसे कि हम, हम किसी दूसरे बैंक के यहाँ जाते हैं ब्रांचेस में तो वहाँ हमें छः एम्प्लॉय सात एम्प्लॉय देखने को मिलेंगे, लेकिन हम IDFC में जाते हैं ना तो वो हम वहाँ देखने को मिल रहा है कि वो दो तीन एम्प्लॉय ही अपना ब्रांचेस के काम चला रहे हैं। तो पहला यहाँ पे जो वो कॉस्ट कटिंग कर रहे हैं, सबसे पहला चीज़ जो भी अर्न करेंगे वहाँ से जो मेन पावर में जो पैसा जाता है वो यहाँ से बचत कर रहे हैं, पहला चीज़। सेकंड चीज़, जो IDFC first bank है ना अभी के समय में एक्सपेंशन मोड पे आ चुका है। पहले हमने देखा कि टीयर वन सिटीज़ में ही ये मैक्सिमम इसके ब्रांचेस थे, लेकिन अभी के समय में हमने पि-, पिछले कुछ समय से देख रहे हैं कि ये ना रूरल को टारगेट कर रहे हैं। Tier two cities, tier three cities पे ये अपने आप को पहुंचाने की कोशिश कर रही हैं, क्योंकि हमारे इंडिया में ना अभी भी जो स्लम एरिया है, स्लम मीन्स जो विलेज एरिया है, जो टीयर थ्री सिटीज़ है वहाँ पे अभी भी ना बैंकों का प्रेजेंस नहीं है। तो ये बैंक ना उन छोटे जगहों पे टारगेट कर रही है, तो ये इसका एक्सपेंशन मोड अभी भी हम यहाँ पे जारी होते हुए देखने को मिल रहा है।
और मैं तीसरा इस बैंक का सबसे बड़ा एक चीज़ खासियत बताना चाहूँगा कि देखिए, ये हम इस बैंक की साइज की बात करें तो बड़े-बड़े बैंकों से तो ये बैंक आधा का आधा भी नहीं है, लेकिन इस बैंक के जो नतीजे आ रहे हैं ना, चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हो, चाहे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हो, ये बैंक आपको हमेशा ना प्रॉफिट कमा के दे रहा है। इस बैंक का सबसे बड़ी खासियत ये है कि ये बैंक आपको हमेशा ना प्रॉफिट जनरेट करके दे रहा है और ये आपको ऐसा नहीं है कि थोड़ा-थोड़ा प्रॉफिट, ये अच्छा खासा प्रॉफिट जमा आपको कमा के दे रहा है। और चौथा, जो किसी भी बैंक के लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है नेट एनपीए, ग्रॉस एनपीए, तो ये बैंक का नेट एनपीए, ग्रॉस एनपीए लगातार नीचे होता हो रहा है, तो भी ये भी इस बैंक के लिए एक बहुत ही बहुत ही ज़्यादा एक पॉजिटिव चीज़ है। देखिए IDFC bank की अभी की बात करें तो देखिए लगभग नब्बे रुपये के आसपास पहुंच चुका है। हमने देखा कि कोरोना में सोलह रुपये तक चला गया था, वहाँ से इसने एक ज़बरदस्त रिकवरी की है और उसके बाद एक ये बैंक क्या हो रहा था कि पचास पचपन रुपये पे आके रुक जाता था, लेकिन जैसे ही इसने साठ रुपये के को पार किया तो देखते देखते स्टॉक लगभग अभी नब्बे रुपये तक ये स्टॉक पहुंच चुका है, एटी फाइव के ऊपर ये स्टॉक पहुंच चुका है। और अगर ये आने वाले कुछ दिनों में अगर सौ रुपये को क्रॉस कर लेता है तो फिर हमें यहाँ पे डेढ़ सौ से दो सौ रुपये का टारगेट भी जल्दी से जल्दी देखने को मिल सकता है। अब जो छोटे निवेशक है, रिटेल निवेशक है, उनका बहुत सा ये सवाल आता है कि सर हमें क्या इस लेवल पे अभी निवेश करना चाहिए? तो देखिए, stock market में कोई सा भी समय बुरा नहीं होता है, बस कंपनी अच्छा परफॉर्म करना चाहिए, कंपनी का ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, कंपनी प्रॉफिट कमाना जानना चाहिए। तो इन सारे चीज़ में IDFC first bank का तो आपको पता है कि इनका जो नेतृत्व जो आदमी कर रहे हैं सीईओ, वो कुशल है, वो ऑलरेडी बड़े-बड़े एम्पायर को नंबर वन बना चुके हैं, इस IDFC को भी नंबर वन बनाने की ओर चल चुके हैं। और जो इनके जो अभी के जो ऑब्जेक्टिव इस बैंक का, वो ऑब्जेक्टिव भी बहुत ही क्लियर तरीके से ये अपने ऑब्जेक्टिव को पे जो गोल उन्होंने सेट किया है उसे अचीव कर रहे हैं। अगर हम अर्ली स्टेज में कहें ना IDFC first bank को, तो अ-, अगर हम पिछले दो साल की बात करें ना, तो जितने भी प्राइवेट बैंक हैं जो टॉप परफॉर्म कर रही है, तो मैं यहाँ पे IDFC first bank को यहाँ पे पहले नंबर पे रखूँगा, क्योंकि ना हमने, हमने इसने इसके ने कुछ जो IDFC first bank इन्होंने जो कुछ करके दिखाया है पिछले कुछ समय में, डेढ़ साल दो साल में, तो फिनोमिनल है। इसलिए मैं इस, ये स्टॉक आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप इसे आ, अगर निवेश नहीं भी करना चाहते तो अपने वॉच लिस्ट में इस स्टॉक को शामिल करके और मुझे कमेंट्स कीजिए कि और इस IDFC bank में क्या-क्या और हो सकता है।